Hello everyone, welcome to GATE Academy and Advait Education. So आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं लेके आया हूं regarding Gujarat Power Corporation Limited and UPPSC. Okay, so मैं पहले बात करूंगा Gujarat State Electricity Corporation Limited में आपकी vacancy for mechanical engineering students junior engineer की पोस्ट यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। सो यहां आप देखेंगे विद्युत सहायक जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल की वैकेंसी 55 है। कितनी है? 55। और इसकी qualification full time BE BTech in mechanical engineering है। ओके, नेक्स्ट अगर मैं एज क्राइटेरिया की बात करूं, so for unreserved category 35 years and for reserved category 40 years, ये आपको यहां पर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं इसके कॉस्ट की, ऑनलाइन फी की बात करूं, सो आप दोस्तों देख सकते हो 500 रुपीज़ है आपका यूआर कैटेगरी के लिए और 250 rupees ST SC and PWD students के लिए है। Okay, next information about online application. So आप www.gsecl.in पे जाके फॉर्म फिल कर सकते हैं एंड इसके ऑनलाइन जो फॉर्म है 25 अगस्त से स्टार्ट हो रही है एंड सबमिशन जो है फाइनल एंड 14 सितंबर 2021 को हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट अगर यहाँ पर मैं बात करूं जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जो वैकेंसी है उसकी एग्जामिनेशन का जो पैटर्न होगा भाई, उसका पैटर्न जो है टोटल 5 सेक्शन में डिवाइड किया गया है। सो फर्स्ट सेक्शन आपको देखने को मिल रहा है यहाँ जनरल नॉलेज, जिसका वेटेज 10% है। नेक्स्ट इंग्लिश नॉलेज, जिसका वेटेज 10% है। ओके, एंड अगर मैं बात करूँ यहाँ technical section, so mechanical engineering subjects का वेटेज ध्यान से देखना 60% का वेटेज दिया गया है, कितना इंपॉर्टेंट है। ओके, सो यहाँ आप देख सकते हो 60% का weightage like engineering mathematics, applied mechanics and design, fluid mechanics and thermal science and materials manufacturing and industrial engineering. So यहाँ आप देख सकते हैं ये आपका टेक्निकल सेक्शन है जिसका वेटेज 60% रखा गया है। Okay, next section, section 4 computer knowledge 10% का वेटेज है and Gujarati language and grammar का वेटेज 10% रखा गया है। सो सबसे important technical section, general knowledge, computer knowledge. Okay, next अगर मैं बात करूं यहां तो देख सकते हो आप 100 क्वेश्चंस क्या है, 100 question 1/4 negative marking. 100 questions आपके पास होंगे, 100 मार्क्स मतलब क्या है, each question 1 marks and 1/4 negative marking यहां होता है।
So next अगर मैं बात करूं दोस्तों UPPSC, सो डबल धमाका है यहाँ पर। UPPSC के भी वैकेंसी आ चुकी है जिसका ऑनलाइन सबमिशन 13/8 से स्टार्ट हो गया है और फाइनल सबमिशन इसका और फाइनल डेट 13/9/2021 को है। Okay, so mechanical engineering students की मैं बात करूं, सो मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर वैकेंसी PWD में 28 है और next ground water department mechanical assistant engineer के लिए वैकेंसी 3 है। ओके, नेक्स्ट अगेन यहाँ पर मैं बात करता हूँ पेपर पैटर्न, तो पेपर पैटर्न है पेपर 1 और पेपर 2। सो कॉमन है, पेपर 1 और पेपर 2 में आपको कॉमन सब्जेक्ट देखने को मिलेगा, बस यहाँ पर डिफरेंस ओनली आपको मैकाट्रॉनिक्स एंड रोबोटिक्स पेपर 1 में एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है। Okay, next paper 2 similar basic आपको thermodynamics, fluid mechanics, heat transfer, energy conversion and environmental control देखने को मिल रहा है। ओके, सो यहाँ पर गेट एकेडमी आपके लिए 23 अगस्त से बैच स्टार्ट कर चुकी है। सो आप जितना जल्दी हो सकता है एनरोल करें और अपने एग्जाम प्रिपरेशन को बेटर करें। ओके, सो 23 अगस्त से क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, ठीक है। तो आप दोनों के वैकेंसी की तैयारी एक साथ कर सकते हैं, डबल धमाका है, आप लोगों के लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है जहां पर आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। Okay, so thank you so much everyone.